सुरेश ज्ञान विहार विश्वविद्यालय जयपुर में सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी इंटर स्कूल sport meet का भव्य शुभारंभ हुआ। इस चार दिवसीय आयोजन में 40 से अधिक प्रतिष्ठित स्कूलों के 1000 से अधिक छात्रों ने हिस्सा लिया है। इस दौरान प्रतिभागी विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी इंटर स्कूल स्पोर्ट्स meet का उद्घाटन यूनिवर्सिटी के निदेशक कनिष्क शर्मा, पूर्व भारतीय क्रिकेटर रोहित झालानी और प्रसिद्ध धावक गोपाल सैनी ने किया है। उन्होंने छात्रों का उत्साहवर्धन करते हुए खेल के महत्व पर जोर दिया। रोहित झालानी ने अपने अनुभव साझा करते हुए कहा कि खेल न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी आवश्यक है। ये हमें टीम भावना और अनुशासन सिखाते हैं। वहीं गोपाल सैनी ने युवाओं को खेल के क्षेत्र में निरंतर मेहनत और उत्कृष्टता प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने कहा कि खेल से ही भविष्य के सितारे निकलते हैं और यह प्लेटफॉर्म युवाओं को अपनी क्षमता दिखाने का एक बेहतरीन अवसर प्रदान करता है।
देखिए, मेरा मानना है कि यदि हिंदुस्तान को ओलंपिक में गोल्ड जीतना है और हम अच्छे स्पोर्ट्समैन तैयार करने की बात करते हैं तो ग्रास रूट लेवल पे अच्छा स्पोर्ट्स होना बहुत ज़रूरी है। और जिस तरीके से ज्ञान विहार स्कूल इंटर स्कूल करा रहा है, बच्चों को मौका दे रहा है, तैयार कर रहा है और उनको नर्चर करने की बात कर रहा है, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा स्टेप है और कहीं ना कहीं इसी स्टेप से हिंदुस्तान में अच्छे एथलीट निकलेंगे बाहर।
क्रिकेट के आप प्लेयर हैं और भारत में क्रिकेट को एक तरीके से हम कह सकते हैं बहुत बड़ा दर्जा दिया गया है, जो बहुत बड़े बड़े जो हमारे खिलाड़ी होते हैं भगवान से भी ऊपर उन्हें मानते हैं, तो उस पर क्या?
देखिए, ये तो गेम के लिए प्यार और क्या बोले, मतलब जो दीवानगी है हिंदुस्तान में उसके कारण संभव हो पाया। लेकिन हाँ, डेफिनेटली उसके लिए हमारे क्रिकेटर्स ने वर्ल्ड कप भी जिताए हैं और ऐसा किया है कि हम लोग उन पर प्राउड फील कर सकें। तो वाइस वर्सा है, ये प्लेयर्स ने अच्छा किया इसीलिए उनको वो स्थान मिला है।
राजस्थान क्रिकेट को लेकर आप आ गए,
इस पर नहीं पूछे तो अच्छा है। राजस्थान क्रिकेट तो बस क्रिकेटर्स के लिए मैं ज़रूर बोलूँगा, हिंदुस्तान में मतलब राजस्थान में बहुत टैलेंट है और राजस्थान के क्रिकेटर्स हिंदुस्तान में अपना नाम कर रहे हैं। अभी रिसेंटली आप देखें, दीपक चाहर, खलील, राहुल चाहर, मानव सुतार, महिपाल लोमरोर, अनिकेत चौधरी इतना अच्छा करते हुए आ रहे हैं। और हिंदू हमें प्लेयर्स से यदि मैं बात करूँ तो प्लेयर्स बहुत पोटेंशियल वाले हैं, आने वाले टाइम में बहुत अच्छे प्लेयर्स आ रहे हैं और राजस्थान आने वाले टाइम में बहुत नाम करने वाला है हिंदुस्तान में।
वहीं यूनिवर्सिटी के निदेशक कनिष्क शर्मा ने बताया कि स्पोर्ट्स मीट के दौरान cricket, football, basketball, volleyball, tennis, table tennis, शतरंज और एथलेटिक्स में 100 मीटर, 200 मीटर, 800 मीटर दौड़, लंबी कूद, ऊंची कूद, गोला फेंक जैसी प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। इनमें छात्र उत्साहपूर्वक भाग ले रहे हैं और अपने स्किल्स को निखारने के लिए प्रयासरत हैं।
सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी में हम खड़े हैं, हमारे साथ में डायरेक्टर कनिष्क जी मौजूद हैं। आपको बता दें कि आज से इंटर स्कूल कंपटीशन की शुरुआत यहाँ पर हुई है। कनिष्क जी, यूनिवर्सिटी में इंटर स्कूल कंपटीशन की शुरुआत हुई है और एक कहा भी जाता है कि हर जगह स्पोर्ट्समैनशिप ज़रूरी होती है, तो क्या कहना चाहेंगे उसे?
जी। देखिए, सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी में ये जो इंटर स्कूल स्पोर्ट्स मीट हो रही है, इसमें 40 के आसपास स्कूल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हज़ार से अधिक इसमें प्रतिभागी हैं। Cricket, volleyball, basketball, tennis, football, इन सभी स्पोर्ट्स में बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और यूनिवर्सिटी का जो स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसका फ़ायदा जयपुर शहर के सभी स्कूलों के बच्चों को मिले और स्पोर्ट्स को बढ़ावा मिले देश में, राज्य में, शहर में, इसी उद्देश्य के साथ इस स्पोर्ट्स मीट का हमने आयोजन किया है। काफ़ी सारे ऐसे स्कूल हैं शहर में जहाँ पे स्पेस की कमी होती है और इतना स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने यहाँ डेवलप कर लिया है, इस तरह के स्पोर्ट्स इंफ्रा का विकास नहीं हो पाता। तो हमने हमारी ज़िम्मेदारी समझी एक विश्वविद्यालय के तौर पे कि जयपुर शहर के जितने भी विद्यालय हैं जहाँ इस तरह के स्पोर्ट्स आयोजनों का होना मुश्किल है, उन सभी को हम यहाँ इनवाइट करें। तीन दिन बच्चे हमारे पास रहेंगे, अलग-अलग स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करेंगे। आ, मैं समझता हूँ कि बच्चे बहुत एंजॉय करेंगे और साथ ही साथ कम्पीट करना सीखेंगे, लीडरशिप सीखेंगे, टीम बिल्डिंग सीखेंगे, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट सीखेंगे। और अंत में इन तीन दिनों के बाद जब प्राइज सेरेमनी होगी तो जो गिने चुने लोग जीतेंगे, उनके अलावा मैं मानता हूँ सारे ही एक हज़ार बच्चे किसी ना किसी तरह से विजेता साबित होंगे। इसी उद्देश्य के साथ ये स्पोर्ट्स मीट का हमने आयोजन किया है।
हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार न सिर्फ हर क्षेत्र के लोगों को प्रोत्साहित करते हैं, बल्कि स्पेशली हमने देखा है पिछले करीब कई सालों से जो ओलंपिक में जो खिलाड़ी जा रहे हैं उनसे वो विशेष बातचीत करते हैं और उन्होंने लगभग लगभग हर राज्य के मुख्यमंत्रियों को, स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स को ये दिशा निर्देश भी दिए हैं कि भारत से जो मेडल्स की संख्या है वो लगातार बढ़ती रहनी चाहिए।
जी। जी।
तो उसे देखते हुए, क्योंकि आज स्पोर्ट्स यहाँ पर शुरू हुए हैं, तो उसे देखते हुए आपको क्या कहना है?
जी। नहीं, इसमें कोई कहीं कोई शक शुबा नहीं है, कहीं कोई दो राय नहीं है कि देश का नेतृत्व अगर खेल को लेकर सिंसियर होगा, गंभीर होगा, तो देश में खेलों का विकास होना ही होना है। और बीते सालों में देश के प्रधानमंत्री ने जिस तरह का गांधीर्य खेलों के प्रति दिखाया है, जिस जिम्मेदारी के साथ उन्होंने खेलों को लिया है, वो भले ही ओलंपिक्स हो, भले ही पैरालंपिक्स हो, भले ही खेलो इंडिया हो, राज्य स्तरीय खेल हो, राष्ट्र स्तरीय खेल हो, हर जगह खेलों को जो प्रोत्साहन देश के राजनीतिक नेतृत्व से मिल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है कि इससे खेलों को मदद मिलेगी। मगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब तक ग्रास रूट्स पे खेलों पे काम नहीं होगा, और राजनीतिक इन्वॉल्वमेंट तो देश में पाँच पाँच परसेंट, दस परसेंट हो सकता है, otherwise as educators, as teachers, as school owners, as university VCs, as promoters, जब तक प्राइवेट इंडिविजुअल्स, एंटरप्रेन्योर्स ये सब इनिशिएटिव नहीं लेंगे तब तक देश में खेल आगे नहीं बढ़ सकते। देखिए, राजनीतिक नेतृत्व अपनी अलग, उसकी अपनी एक अलग जगह है, मगर जब तक इसमें स्कूल्स आगे नहीं आएंगे, कॉलेजेस आगे नहीं आएंगे, यूनिवर्सिटीज़ आगे नहीं आएंगी, ग्रास रूट पे खेलों का विकास नहीं होगा, तब तक हम मेडल नहीं निकाल सकते। ये एक चेन है, ये एक कड़ी है। पहले ग्रास रूट से खिलाड़ी डेवलप होगा, फिर वो स्टेट लेवल प्लेयर बनेगा, फिर वो नेशनल लेवल प्लेयर बनेगा, फिर वो इंटरनेशनल लेवल प्लेयर बनेगा। तो जितनी इंपॉर्टेंस गवर्नमेंट्स की है खेलों को डेवलप करने में, उतना ही बड़ी जिम्मेदारी का रोल आपके स्कूल ओनर्स का है, आपके कॉलेज मैनेजमेंट का है, यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट का है। तो ज़रूरत है कि हमारे जैसे लोग इसमें आगे आएँ और ग्रास रूट पे खेलों को प्रोत्साहित करें।
ये थे हमारे साथ कनिष्क जी, इनका साफ तौर पर कहना है कि अगर भारत में खेल को बढ़ावा देना है, भारत में ओलंपिक जो सूची होती है उसमें भारत का स्थान पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर अगर लाना है तो ग्रास रूट लेवल पर काम करना पड़ेगा। और शायद इसी वजह से सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी में लगातार कई सालों से Sports कंपटीशन लगातार आयोजित की जा रही हैं। इस बार भी तीन दिन का यह आयोजन है जिसमें करीब 40 स्कूल के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हज़ार की संख्या है। और स्पोर्ट्समैनशिप को बढ़ावा देने की बात कनिष्क जी ने एक बार फिर से दोहराई है। तो अब देखने वाली बात होगी कि तीन दिन के बाद जो भी बच्चे यहाँ पर निकल के आएंगे वो तो विजेता होंगे ही, लेकिन जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है वो भी एक प्रकार के विजेता हैं, ऐसा कहना है कनिष्क जी का। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।
सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी पिछले तीन वर्षों से लगातार ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट का सफल आयोजन कर रहा है और इसकी खेल सुविधाएं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की है। इन सुविधाओं के कारण विश्वविद्यालय में आयोजित प्रतियोगिताएं छात्रों को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करती है। आयोजन की समाप्ति पर विभिन्न खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले छात्रों को पुरस्कारों से सम्मानित भी किया जाएगा। मिलते हैं नई खबर के साथ, फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।